गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं G N D odd semester के रिजल्ट के बारे में। जैसा कि बहुत सारे बच्चे कमेंट करके पूछ रहे थे कि हमारा रिजल्ट कब आएगा, कौन से मंथ में आएगा, मार्च में आएगा या अप्रैल में आएगा। तो हम आपके सभी डाउट्स क्लियर करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले बात करते हैं, तो जिनके एग्ज़ाम्स कंप्लीट हो गए हैं दिसंबर मंथ में ही, G N D odd semester के एग्ज़ाम जिन जिन क्लासेस के दिसंबर मंथ में ही कंप्लीट हो गए हैं उनका रिज़ल्ट 100 परसेंट मार्च मंथ में आ जाएगा। तो आपको ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं है। बीच में एक फरवरी मंथ है, जनवरी अभी चल रहा है, मार्च मंथ में आपका रिज़ल्ट 100 परसेंट आ जाएगा। तो अब बात करते हैं उन क्लासेस की जिनके अभी कुछ एग्ज़ाम्स बचे हैं जो जनवरी मंथ में होने हैं, इसी मंथ में, तो उनका रिज़ल्ट अप्रैल फर्स्ट वीक तक आ सकता है। तो पूरी तरीके से हम तब बता सकते हैं आपको जब जनवरी मंथ वाले एग्ज़ाम्स भी कंप्लीट हो जाएंगे। पर जिनके एग्ज़ाम दिसंबर मंथ में ही कंप्लीट हो गए हैं उनका श्योर है रिज़ल्ट आपका मार्च मंथ में आ जाएगा, आपको ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही रिज़ल्ट आने शुरू होंगे वैसे ही इस चैनल पे वीडियो आनी शुरू हो जाएंगी रिज़ल्ट से रिलेटेड। तो ये चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि GNDU से रिलेटेड सभी अपडेट्स आपको इसी चैनल पे मिलेंगी। अगर आप भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, ताकि हम जैसे ही कोई न्यू वीडियो आपके लिए लेके आएँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.